नमस्कार फ्रेंड्स, मैं doctor Anuj India TV online in tv media network पे हूं मैं, और आज हमारे बीच झारखंड राज्य, जिसको अलग हुए बिहार से 20-21 साल हो गए, उसके स्वास्थ्य मंत्री और पीपल्स लीडर, पब्लिक के हर दुख दर्द को समझने वाला, चाहे वो अपने विभाग से संबंधित हो, आपदा प्रबंधन विभाग भी है, स्वास्थ्य विभाग भी है, दोनों विभाग इनके पास है, और झारखंड के मुख्यमंत्री इनको, इन पर बहुत विश्वास करते हैं और कोई भी काम अगर आपदा या स्वास्थ्य या और किसी भी विभाग से संबंधित होती है तो इनके अनुभवों का वो सहारा लेते हैं और अपने मंत्रिमंडल को चलाते हैं। तो इसमें ये पीपल्स लीडर जो कि पीपल्स से निकल कर के हैं, एक आम परिवार से निकलकर आज वो व्यक्ति लोगों के दिलों में राज करते हैं, वो मंत्री बन्ना गुप्ता, स्वास्थ्य मंत्री भी, आपदा प्रबंधन मंत्री भी, और इनके विश्वस्त जो भी इनके टीम के लोग हैं, उन सब लोग इनके साथ एकजुट होकर ऐसे काम करते हैं जैसे कभी महेंद्र सिंह धोनी की टीम में आपने देखा होगा कि उन्होंने काम किया और इंडिया को वर्ल्ड कप जिताया। तो ये झारखंड के मंत्रालय का महेंद्र सिंह धोनी भी हैं और हमारे पीपल्स लीडर भी हैं। मैं इन्हीं से जानना चाहता हूं कि थोड़े दिन पहले शास्त्री नगर में, क्योंकि खट्टी बातों से शुरू करते हैं, शास्त्री नगर में कुछ लोग ऐसे, कुछ युवा किसी से मोटिवेट होकर कुछ कुछ बातें करने लगे और उस बातों के आधार पर आप तुरंत गए और उन लोगों को समझाया बुझाया, फिर वो लोग आपस में ही बात करके वो अपनी गलती महसूस किए और फिर आज वो वही बुके आपको दे रहे हैं, वही अपनी गलती मान रहे हैं। तो मैटर क्या था और बेसिकली वो शास्त्री नगर वाली घटना क्या थी?
नहीं देखिए, निश्चित तौर पर जो आपसे प्यार करता है उसी को ये अधिकार होता है नाराज़गी का।
जी।
मेरा ये मानना है, मेरा ये मानना है कि जो लोगों ने आपको अपार बहुमत दिया, वोट दिया, सम्मान दिया, आपको माला पहनाते हैं, जिंदाबाद का नारा लगाते हैं, आपके लिए <clears throat> हर कुछ करने को तैयार हैं, और यदि उसके साथ कोई ऐसी घटना होती है जो घटना उनके मन को विभेदती है, मन को तोड़ती है, मन में वेदना करुणा पैदा करती है, तो उनका अधिकार भी है कि वो अपने जनप्रतिनिधि के विरुद्ध में आवाज़ भी उठाएं।
जी।
मैं इसको बुरा नहीं मानता हूँ। मेरा पुतला जलाया गया, मेरा विरोध किया, मैं इसको पॉजिटिव मानता हूँ। मैं ये मानता हूँ कि ये एक अच्छी चीज़ है। प्यार करने वाला आदमी ही नाराज़ हो सकता है, दुश्मन नाराज़ नहीं होता। दुश्मन तो नाराज़ है ही, तो वो क्या नाराज़ होगा। तो वहाँ पर एक मैदान है, वो मैदान वहाँ के लोगों के, स्थानीय लोगों के बच्चे के खेलने का, व्यायाम करने का एक सशक्त माध्यम है।
जी।
लेकिन पता नहीं, ना जाने जिसको कंपनी किस उद्देश्य से वहाँ पर अनावश्यक रूप से सड़क बनाकर लोगों को परेशान कर रही है। तो मैंने चूँकि तीन दिन मैं अभी विधानसभा में था और हमारी कैबिनेट की बैठक थी, तो मैं वहाँ व्यस्त था और यहाँ इन लोगों ने तेज़ गति पे काम कर दिया और काम ही नहीं किया बल्कि ये भी कह दिया लोगों को कि मंत्री जी का आदेश पर काम हो रहा है, उसमें और लोगों को दुख हो गया तो लोग भड़क गए। फिर मैं सुबह सुबह जब jamshedpur लौटा तो मैं वहाँ गया था, जाके मैंने काम भी बंद कराया और लोगों ने बहुत हमको हमारा स्वागत भी किया है। तो मैं ये मानता हूँ कि राजनीति में, लोकतंत्र में विचारों की भिन्नता, विचारों का मतांतर, ये लोकतंत्र की पहचान है। ये ये पॉजिटिव है, इसको आप नेगेटिव नहीं लें, इसको आप पॉजिटिव सोचें कि आपसे प्यार करने वाले लोग आपसे इतना मोहब्बत करते हैं कि उनके मन में यह है कि हमारा नेता, और जब उनका नेता उनसे सौ किलोमीटर दूर है तो स्वाभाविक है, और जब करीब आ गए तो सीने से लगा लिया, गले से लगा लिया।
जी। जी जी जी। बहुत बहुत धन्यवाद मंत्री जी। एक चीज़ और कहना चाहूँगा मंत्री जी कि मोदी जी कहते हैं कि मैं अठारह घंटे काम करता हूँ, स्वाभाविक है करते भी हैं, लेकिन मैंने अपने से महसूस किया है कि ये बीस घंटा काम करने वाला स्वास्थ्य मंत्री और पीपल्स लीडर, मैं ये कहता हूँ कि वो बीस घंटे काम करने का आपने परिणाम देखिए, वो मोदी जी के परिणाम को तो मैं नहीं जान सकता, लेकिन मैं इनके परिणामों को देखा है कि jamshedpur में आज जो हॉस्पिटल बनने की तैयारी हो रही है, मैं ज़रूर जानता हूँ कि ये ये वर्ल्ड क्लास हॉस्पिटल है। वो सिंगापुर, मलेशिया में आप जाएंगे तो शायद कहीं वैसी फैसिलिटी मिले, और इंडिया में भी बहुत सारी जगहों पे होंगी। तो उस वर्ल्ड क्लास हॉस्पिटल के पीछे मंत्री जी का जो एक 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 ईंट जोड़ने की प्लानिंग पहले से चल रही थी, वो आज फलीभूत हुई है। और फ्लाईओवर जो कि झारखंड का और jamshedpur का एक समझिए कि एक सम्मान है, और झारखंड के लोगों के और jamshedpur लोगों के लिए एक सम्मान है। तो ये दोनों जो योजनाएं आपने एकदम तुरंत जो है धरती पे उतारा और लोगों के सपने को पूरा किए, ये कितने दिनों पहले से ये योजना आपकी चल रही थी जो आज फलीभूत होने जा रही है और जनता को आज वो विशेष तोहफा मिलने जा रहा है?
नहीं, निश्चित तौर पर जनप्रतिनिधि को जनता इसलिए चुनती है कि उनकी जन आकांक्षा की पूर्ति हो और उनके मौलिक अधिकार सुरक्षित हों और एक जनप्रतिनिधि की दिव्य दृष्टि हो, सोच हो, विजन हो।
जी।
उसका विजन ये केवल नहीं होना चाहिए कि हम चार नाली बना दें, चार रोड बना दिए, उसका विजन बड़ा होना चाहिए और सोच जब बड़ी होगी तो काम बड़ा होगा। तो मेरे मन में बहुत दिनों से ये था कि मैं देखता था, जब भी जाता था एमजीएम अस्पताल तो देखता था बहुत लच्चर व्यवस्था है। फिर मैं सुनता था कि यहाँ पर दो दो मुख्यमंत्री होने के बाद भी जब काम नहीं हुआ, लोग कहते थे जब दो दो मुख्यमंत्री नहीं कर पाए तो बन्ना गुप्ता कैसे कर लेगा। तो मुझे एक बड़ा चुनौती लगती थी, चैलेंज लगता था।
फिर मैं देखता था कि मानगो में, साकची में इतना जाम लगता है और इतना जो है ट्रैफिक की व्यवस्था, मतलब भारी ट्रैफिक के चलते जो है लोग फंसे रहते हैं। तो हमारे मन में दोनों चीज़ों के लिए आया और इसी को मद्देनज़र रखते हुए मैंने लगातार प्रयास किया और प्रयास करके आपने देखा होगा कि मंत्रिपरिषद ने एमजीएम अस्पताल के लिए 418 करोड़ की राशि स्वीकृत की, फ्लाईओवर के लिए भी करीब 500 करोड़ रुपया के करीब की राशि स्वीकृत की, इकहत्तर करोड़ रुपया की राशि बस स्टैंड के लिए स्वीकृत की जो हाईवे में बनेगा, और 131 करोड़ रुपया की राशि स्वीकृत की जो मेरीन ड्राइव होते हुए, सापड़ा होते हुए रोड जो है वो सीधा चली जाएगी डोबो में।
डोबो की तरफ।
तो कितनी बड़ी ट्रैफिक की चीज़ें आप सोचिए कि वहाँ से जब गाड़ियाँ निकलेंगी और वो गाड़ियाँ सीधा जो है सापड़ा होते हुए डोबो चली जाएंगी, पार हो जाएंगी। यहाँ से बीच में जो ये फ्लाईओवर बना, ये जो पुल बना है और सात किलोमीटर रोड बनी, वो भी मेरे ही कैबिनेट में जब मैं मंत्री था उस समय पिछली सरकार में, उसमें मैंने पास किया था।
जी।
ये अलग सी बात थी कि हम लोग फिर चुनाव हार गए तो हम लोग नहीं कर पाए, लेकिन मैं आते आते और मैं बहुत जल्दी जमशेदपुर के लोगों को और कुछ बड़ी ऐसी सौगात देने जा रहा हूँ जो सौगात के बारे में जमशेदपुर के लोग अभी सोच नहीं सकते।
जी मंत्री जी, बिल्कुल सही कहा आपने। मेरा, मेरी सर्वे कहती है कि लगभग पौने दो लाख लोग उस रोड से डेली गुजरते हैं और उन पौने दो लाख लोगों को आपने उनका सपना पूरा कर दिया है और कभी आपको भूल नहीं सकते जब ही उस रोड से क्रॉस करेंगे। सेकेंड लास्ट क्वेश्चन मंत्री जी, आपने एक बात कही, अब सरकार, क्योंकि जब आप लोगों ने अभी दो दिन पहले कैबिनेट की बैठक की तो दो तीन चार बहुत बड़े मुद्दे को डिस्कस किया आप लोगों ने। नाइन्टी थर्टी टू का खतियान भी है उसमें और सत्ताईस परसेंट आरक्षण ओबीसी को जो चौदह से बढ़ाकर किया गया है। तो पूरी आपकी कैबिनेट ने बैठक ली और वो आप लोगों ने फैसला किया। तो उसके बाद क्या ऐसा लगता है कि एकदम बिल्कुल आप लोग और इस तरीके का जन कल्याण जो विधेयक है वो पास करने के ऊपर हैं, या सरकार के सामने कोई और चुनौतियां पेश आएंगी कुछ इस तरीके की?
नहीं, देखिए, चुनौती जब जब आती है तब तक और हम मजबूत होते हैं, क्योंकि जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी इस सरकार को अपदस्थ करके एन केन प्रकार से पीठ में छुरा भोंक के, कभी ईडी सीबीआई से डरा कर, माहौल को विषाक्त कर कर, सरकार को अनावश्यक रूप से बदनाम करके, जब इनके सारे हथकंडे जो है जनता ने हॉर्स ट्रेडिंग तक, जनता ने जब इनके सारे हथकंडों को बेनकाब कर दिया, तो अब इनके पेट में बहुत दर्द है।
जी।
और ये लगातार कभी इधर उधर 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 मतलब उठा पटक कर रहे हैं। तो मेरा ये मानना है कि हम लोग सीधे सरल लोग हैं, झारखंड के लोग सीधे सरल और उलगुलान और क्रांति करने वाले लोग हैं।
जी।
मैं तो कहता हूं कि आप सीधा सीधा धारा तीन सौ छप्पन लगा दीजिए और सरकार को बर्खास्त कीजिए, और चलिए यदि आप में हिम्मत है तो चलिए जनता की अदालत में हम चलें, और जनता मालिक है, जनता चुन लेगी कि किसने क्या किया है। जनता सर्वोपरि है इस लोकतंत्र में, वो मालिक है। तो ना ये उगल रहे हैं ना निगल रहे हैं, केवल इनका एक ही मकसद है कि कैसे सरकार की विकास की नीति को, रीति को रोको टोको, परेशान करो, ताकि ये आबाद गति से जनता का, जनता के लिए, जनता के द्वारा चुनी हुई सरकार की जनता की आशा आकांक्षा, जो अंतिम पायदान पे खड़ा व्यक्ति है उसकी आशा आकांक्षा पूरी नहीं हो, और ये समय किल करना चाहते हैं। और हम चाहते हैं कि समय का सदुपयोग करना और हर पल जो है जनता के लिए सोचना।
जी, आखिरी सवाल, अब पंद्रह नवंबर आ गया है, स्थापना दिवस है, और ये स्थापना दिवस हम सबों का सपना है, लगातार बाईस सालों से हम लोग मनाते आ रहे हैं, और ये भगवान बिरसा मुंडा की भी जयंती मनाई जाती है जो हमारे धरती के भगवान हैं। तो उस विषय पर लेकर के आप हमारे लाखों दर्शकों को और पूरे देशवासियों को, पूरे झारखंड को क्या संदेश देंगे?
हम ये संदेश जरूर देंगे कि ये सरकार, आदरणीय हेमंत सोरेन जी की सरकार, गठबंधन की सरकार, ये सरकार सब काम करेगी लेकिन हाथी उड़ाने का काम नहीं करेगी। पता नहीं पूर्ववर्ती सरकार को किन विद्वानों ने हाथी उड़ाने की सीख दी थी, जो हाथी उड़ा, उड़ते हुए हाथी को कभी हमने ना डिस्कवरी में देखा, ना नेशनल ज्योग्राफी में देखा, ना कोई किताबों में पढ़ा, लेकिन पता नहीं पूर्व की सरकार हाथी उड़ा रही थी। अरे हम लोग बचपन में खेलते थे और बोलते थे चील उड़ा, कौआ उड़ा, तोता उड़ा, फिर बोलते थे गाय, जो बोलता था उठा देता था हाथ, उसको हम लोग भगा देते थे, आउट कर देते थे खेल से। तो जो, जो पाँच साल के बच्चे में जो सलाहियत है, जो बुद्धि है, वो इनके आईएएस और विद्वान आईएएस में नहीं, सरकार में नहीं, सरकार की सोच नहीं।
जनता आउट कर चुकी है। जी। जी।
दो मुख्यमंत्री jamshedpur में, क्या बन्ना गुप्ता आंख से एमजीएम देख रहा है और उसके लिए 418 करोड़ ला सकता है? तो माननीय मुख्यमंत्री यदि jamshedpur के होते तो तो 4000 करोड़ भी ला सकते थे। तो आपका विजन क्यों नहीं था? <clears throat> ये भाजपा के लोगों को <clears throat> ये इतनी बड़ी समस्या नहीं क्यों दिखाई दे रही थी? भाजपा के लोगों को फ्लाईओवर क्यों नहीं दिख रहा था? भाजपा के लोगों को बस स्टैंड क्यों नहीं दिख रहा था? मरीन ड्राइव का जो है <clears throat> पुल क्यों नहीं दिख रहा था? हाँ, इनको क्या दिखता है, चुनाव जैसी आता है तो मंदिर में एक हमारी गाय माँ का एक कहाँ से पैर लाते हैं, उसको फेंकते हुए ये दिखते हैं। कहीं पर मस्जिदों के पास जो है सुअर को फिकवा देंगे, धर्म और जाति कर देंगे। तो इनको केवल यही दिखेगा कि कहाँ से हिंदू को मुसलमान को लड़ा दो। इनको यही दिखेगा कि कब्रिस्तान और शमशान में लड़ाई कराओ। अब जब उतना में ये नहीं सक रहे हैं तो अब ये महापुरुषों में भी लड़ाई कराने की सोच लेकर आगे बढ़ रहे हैं कि जो है राष्ट्रपिता महात्मा गांधी और सरदार वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति छोटी बड़ी करो ताकि इसमें वैमनस्यता हो। लेकिन इनको ये नहीं मालूम है कि सरदार वल्लभ भाई पटेल ही पहले ऐसे गृह मंत्री थे जिन्होंने आरएसएस पर प्रतिबंध लगाने का काम किया था।
जी। तो इसमें पंद्रह नवंबर में जो आप लोगों की कुछ विशेष तैयारी और आपकी बातों से मेरे को बहुत ऐसा लग रहा है कि हर चीज़ के लिए तैयार हैं, चुनाव के लिए भी आप एकदम पूर्णतः तैयार हैं, ऐसा कुछ लग रहा था जो अभी सुन रहा।
देखिए, हर जोर जुल्म के टक्कर में संघर्ष हमारा नारा है।
जी।
जब जुल्मतें बढ़ जाएं हद तक, एक लौह जलाना लाजिम है। जब हाकिम ही गुमराह करे, आवाज़ उठाना लाजिम है।
वाह।
जब हाकिम संकातिल हो जाए, हर लब पर पहरा हो जाए, सहमी सहमी गलियां हों, खौफ का आलम गहरा हो, आवाज़ उठाना लाजिम है, आवाम जगाना लाजिम है।
वाह।
और जब कातिल निकले सड़कों पर और मुंसिफ ही घबराने लगे और जब अपने ही आग लगाने लगे तो आवाज़ उठाना लाजिम है, आवाम जगाना लाजिम है। तो हम लोग न डरे हैं न डरेंगे, लड़े हैं लड़ेंगे और मजबूती से खड़े हैं खड़े रहेंगे। और जो जुल्म करेगा, जुल्म तो जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है, खून तो खून है, टपकता है जम जाता है।
वाह। धन्यवाद मंत्री जी। मंत्री जी जो क्रांति से निकले और क्रांति की बात करते हैं, हमेशा इनके भाषण में आप सुनेंगे कि कुछ ऐसे स्लोगन मोटिवेशन और कुछ ऐसी अपनी दिल की बात कहते हैं कि जिसको इन्होंने जिया है। तो ऐसे मंत्री झारखंड को मिला है और हमारे देश को मिला है, ये गौरव की बात है। और ये कहते हैं कि मैं पीपल्स लीडर हूँ और मैं पब्लिक के बीच में रहता हूँ, हर चीज़ की हमें तैयारी है और हर बात पे मैं चलता हूँ, हर पब्लिक के मैं साथ रहता हूँ। नमस्कार, डॉक्टर अनुज शर्मा।